हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Multibagger Hunt में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जिस शख्सियत के बारे में चर्चा करने वाले हैं वो बैंकिंग इंडस्ट्री का बहुत ही जाना माना नाम है, बहुत ही क्रेडिबल नाम है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे IDFC FIRST BANK के MD और CEO mister V Vaidyanathan जी के बारे में। देखिए दोस्तों, V.vaidyanathan जी बहुत ही लो प्रोफाइल पर्सन है, बहुत ही डाउन टू अर्थ पर्सन है, बहुत ही मॉडेस्ट बैकग्राउंड से वो बिलोंग करते थे। और अब देखिए दोस्तों कि कहाँ से वो कहाँ पे पहुँच चुके हैं। आप देखेंगे आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ इंस्पायरिंग जानने को मिलेगा मिस्टर V.vaidyanathan जी के बारे में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो मिस्टर vaidyanathan जी का जन्म सेकेंड जनवरी 1968 में भारत के तमिलनाडु स्टेट के चेन्नई शहर में हुआ। उनने अपनी प्राइमरी शिक्षा चेन्नई शहर से ही पूरी करी। बेसिकली उनने केंद्रीय विद्यालय से अपनी शिक्षा प्राप्त करी। इंटरमीडिएट की शिक्षा प्राप्त करने के बाद उनका selection BITS Birla institute of technology Mesra, जो कि झारखंड में स्थित है, वहाँ पे उनका सिलेक्शन हो गया। बट देखिए दोस्तों, एक रोचक बात मैं आप सब लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि उस समय उनके फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी वीक थी दोस्तों कि वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ अफोर्ड नहीं कर, कर पा रहे थे जो कि उनको चाहिए थे ट्रेन जर्नी को कम्यूट करने के लिए। और उस समय उनके एक मैथ्स के टीचर ने उनकी काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली हेल्प करी, उनको फाइव हंड्रेड रुपीज़ लेंड किए ताकि वो जो है अपने सक्सेसफुली एडमिशन को कंप्लीट कर सके। और आप मिस्टर vaidyanathan जी की थिंकिंग और लो प्रोफाइल, उनकी modesty का अंदाज़ा इसी बात से लगा सकते हैं कि अगले तीस सालों तक उन्होंने लगातार अपने उस टीचर की, टीचर को ढूँढने की कोशिश करी ताकि वो जो है उनको ग्रेसफुली thank you कर सकें। क्योंकि आज जिस भी पोजीशन में मिस्टर vaidyanathan जी पहुँचे हैं, अगर उनके मैथ्स के टीचर ने उनकी हेल्प नहीं की होती तो वो बिल्कुल भी वहाँ तक नहीं पहुँच पाते। तो आप यहाँ पे एक पर्सन की क्रेडिबिलिटी को अंदाज़ा इसी बात से लगा सकते हैं कि वो जो है एहसान जो उन पे किया गया, उनको जो हेल्प की गई, उसको जो है वो भूले नहीं। और देखिए लगातार जब वो सक्सेस के पीक पे पहुँच चुके थे तब भी वो उन्होंने उनको उस उन टीचर को याद रखा और उनको लगातार ढूंढते रहे और फाइनली उनको जो है उनसे मिले, उनको जो है ग्रेसफुली जो है काफ़ी ज़्यादा thanks किया, धन्यवाद दिया और काफ़ी ज़्यादा गिफ्ट उन्होंने ऑब्वियसली दिए होंगे। तो देखिए दोस्तों, अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद बिट्स मेसरा में उनका जो करियर स्टार्ट हुआ वो बैंकिंग के क्षेत्र में उनका करियर जो है स्टार्ट हुआ। उनने सबसे बैंक सबसे जो पहला उनका एंडेवर था वो था सिटी बैंक में। तो सिटी बैंक से जो है मिस्टर vaidyanathan जी ने अपने करियर की शुरुआत करी। लगातार दस साल तक उन्होंने सिटी बैंक में काम किया और जो भी रिटेल बैंकिंग, कंज्यूमर बैंकिंग की जो बारीकियां थी वो उन्होंने सिटी बैंक से सीखी। और उसके बाद देखिए दोस्तों दो हज़ार में ICICI Bank जो है रिटेल सेगमेंट में भी उतरने की कोशिश करने लग गया। वहाँ पे भी जो है अपने पैर को पसारने की कोशिश कर रहा था, वहाँ पे भी अपनी साख जो है जमाने की कोशिश कर रहा था और उसी समय मिस्टर vaidyanathan जी ने ICICI Bank को ज्वाइन किया। और ICICI Bank ज्वाइन करने के बाद बहुत ही जल्द 2000, क्योंकि उनका पास 10 साल का एक्सपीरियंस था कंज्यूमर और रिटेल बैंकिंग में, और ICICI Bank को ऐसे ही एक बहुत ही एक्सपीरियंस बंदे की ज़रूरत थी जो कि उनको रिटेल बैंकिंग में भी काफ़ी ज़्यादा इस्टेब्लिश कर सके। और 2002 में देखिए वो हेड बन चुके थे रिटेल बैंकिंग के ICICI Bank में। तो रिटेल जो पोर्शन है, रिटेल जो सेगमेंट है ICICI Bank का, उसको जो है मिस्टर vaidyanathan जी लीड कर रहे थे 2002 में। और उसके बाद से देखिए ICICI Bank को किस प्रकार से उन्होंने ग्रो किया है। आप यहाँ पे देखिए 1400 बैंक ब्रांचेज 800 सिटीज़ में 25 मिलियन कस्टमर्स, जो कि अराउंड बैठता है 2.5 करोड़ कस्टमर्स के। तो देखिए इतनी बड़ी वाइड स्प्रेड प्रेजेंस उन्होंने ICICI Bank को दी। और देखिए उसके अलावा देखिए अगर आप फाइनेंशियली बात करेंगे तो कासा रेशियो, इतना बड़ा कस्टमर बेस का क्या फ़ायदा होता है। कासा रेशियो जो उनका करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट के द्वारा जो डिपॉजिट्स होता है वो भी सिग्निफिकेंटली बढ़ा ICICI Bank में। और आप देखिए जो ICICI Bank का आज जो स्ट्रक्चर है उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन मिस्टर vaidyanathan जी। तो दोस्तों ये तो बात हो गई डिपॉजिट्स की। अगर हम बात करें लोन सेगमेंट की, जो कि किसी भी बैंक का एसेट्स क्या होते हैं, कहाँ से उनकी अर्निंग होती है, लोन से। जितना ज़्यादा वो लोन देंगे उतनी ज़्यादा उनकी अर्निंग होगी। तो उन्होंने रिटेल लोन बुक को ICICI Bank की 1.35 लाख करोड़ तक पहुंचा दिया। आप सोच सकते हैं कितना बड़ा नंबर है दोस्तों ये। आज भी किसी भी बैंक के लिए 1.35 लाख करोड़ का लोन बुक होना बहुत ही सिग्निफिकेंट नंबर है और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया मिस्टर vaidyanathan जी ने। At the age of 41, मात्र 41 इयर्स की एज में वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बन चुके थे ICICI Bank के बोर्ड में। तो काफ़ी प्रोमिनेंट पोजीशन पे वो पहुंच चुके थे ICICI Bank के 40, मात्र 41 की एज में। और उसके बाद देखिए दोस्तों 42 की एज में आते आते उन्होंने उनका जो सपना था एक एंटरप्रेन्योर बनने का, एक खुद का एक खुद का एंटरप्राइज जो है स्टार्ट करने का, वो उन्होंने सोचा कि अब जो है वक्त आ चुका है कि हाँ मुझे उस सेगमेंट में उतरना चाहिए। और उन्होंने जो है ICICI Bank से रिज़ाइन दिया और उसके बाद जो है उन्होंने स्टार्ट किया अपना एडवेंचर, अपना एंटरप्रेन्योरशिप, अपना एंडेवर। तो देखिए 2012 में उन्होंने डिसाइड किया एंटरप्रेन्योरशिप में एंटर करने का। उन्होंने एक एनबीएफसी को एक्वायर किया, बहुत सारे इन्वेस्टर्स की हेल्प से उन्होंने एनबीएफसी को एक्वायर किया जिसका नाम था कैपिटल फर्स्ट लिमिटेड। और आप देखेंगे दोस्तों कि कैपिटल फर्स्ट को भी उन्होंने छः साल, मात्र छः साल की टाइम फ्रेम में कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। अभी आपके सामने मैं आपके फिगर्स जो है कुछ आपके सामने प्रेजेंट करूँगा। आप देखिए 2012 से उन्होंने लीड करना स्टार्ट किया कैपिटल फर्स्ट को और अप टू 2018 कैपिटल फर्स्ट का जो लोन बुक है वो 935 करोड़ से उन्होंने बढ़ाकर 29,568 करोड़ पे पहुंचा दिया। आप देखिए कितना मैनीफोल्ड उन्होंने जो है उनकी लोन बुक बढ़ा दी। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं दोस्तों कि जितना बड़ा लोन बुक होगा उतनी ही ज़्यादा एसेट्स होंगे, उतनी ही ज़्यादा कंपनी की इनकम होगी, क्योंकि बैंकिंग का इनकम आती है लोन बुक से। और आप देखिए रिटेल बैंकिंग में कितनी पकड़ है दोस्तों। जो सिटी बैंक में 10 साल उन्होंने इन्वेस्ट किए, वहाँ पे जो रिटेल बैंकिंग की बारीकियाँ सीखी, ICICI Bank में उसको एग्जीक्यूट किया और उसको जो है कहाँ से कहाँ पहुँचाया, वही चीज़ उन्होंने अपने जो एंटरप्रेन्योरशिप है, अपने जो एनबीएफसी है उसमें भी जो है अप्लाई किया। और आप देखिए वहाँ पे जो रिटेल पोर्शन है वो ग्रो किया 94 करोड़, 935 करोड़ में से मात्र 94 करोड़ था 2012 में capital first bank का रिटेल पोर्शन, और वो ग्रो करके 27,270 करोड़ पे उन्होंने पहुंचा दिया। और आप देख सकते हैं 2018 में 29,568 करोड़ की उनकी टोटल लोन बुक थी और उसमें से 27,000 जो है सिर्फ रिटेल लोन बुक है। तो आप देखिए रिटेल लोन बुक जो कि सबसे सिक्योर लोन बुक मानी जाती है, सबसे डिफ़िकल्टली बहुत ही टाइम लगता है रिटेल बुक लोन बुक को बनाने में, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। और Mr V.vaidyanathan जी की ये स्पेशलिटी बन चुकी है कि वो रिटेल लोन बुक में काफ़ी ज़्यादा महारत हासिल कर चुके हैं। तो मात्र छः सालों की छः सालों के टाइम फ्रेम में उन्होंने देखिए रिटेल लोन बुक को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। और उस पीरियड में देखिए एनपीए, मैं आपको बता चुका हूँ कि रिटेल लोन बुक काफ़ी सिक्योर होती है कॉर्पोरेट लोन बुक से। तो वहाँ पे देखिए एनपीए देखिए छः सालों में 5.28 से लेकर कम होते होते 1.72 पे उन्होंने पहुंचा दिया। और इस तरह से जो है कैपिटल फर्स्ट को जो क्रेडिट रेटिंग्स हैं, क्रेडिट रेटिंग्स के द्वारा जो रेटिंग्स दी जाती है वो ट्रिपल ए की रेटिंग्स जो है अवार्ड की गई। तो आप सोच सकते हैं कितना शानदार उनका सफ़र रहा था कैपिटल फर्स्ट के साथ। और अब आप देखिए दोस्तों कि 2018 के बाद से ही उनकी जो मन में एक इच्छा थी, बहुत ही ज़्यादा उनकी जो इच्छा थी बैंकिंग, एक बैंकिंग कंपनी को लीड करना, बैंकिंग कंपनी को एक तरह से ओन करना, तो वो भी उनकी जो इच्छा है वो पूरी हुई। फाइनली उनकी ये इच्छा पूरी हुई 2018 में, 13 जनवरी 2018 में, जहाँ पे कि कैपिटल फर्स्ट ने अनाउंस किया उनका मर्जर IDFC Bank के साथ और एक हमारे सामने कंबाइंड एंटिटी उभर के आई जिसका नाम बड़ा IDFC first bank. 2018 से लेकर के अभी देखिए हम 2020 में हैं, तो मात्र दो साल हुए हैं IDFC first bank को एक, कम, एक जो एक कंबाइंड एंटिटी है इसको फॉर्म हुए। और वहाँ पे भी देखिए कंपनी को इस समय vaidyanathan जी लीड कर रहे हैं, MD और CEO हैं। और वहाँ पे भी आप हमारी एक वीडियो देख सकते हैं जहाँ पे हमने IDFC first bank के बारे में काफ़ी डिटेल में चर्चा की है। वहाँ पे भी आप देखेंगे कि कॉर्पोरेट लोन बुक से हट करके रिटेल लोन बुक की तरफ वो सीधे सीधे बढ़ते जा रहे हैं और काफ़ी सिग्निफिकेंट दो सालों में ही आपको जो है सिग्निफिकेंट टर्न अराउंड देखने को मिल रहा है। उनकी स्पेशलिटी है, उनकी एक्सपर्टीज़ है रिटेल लोन बुक में।
अब हम बात करते हैं दोस्तों कि vaidyanathan जी काफ़ी लो प्रोफाइल हैं, बंदे हैं, काफ़ी लो प्रोफाइल पर्सन हैं, डाउन टू अर्थ पर्सन है। आपकी जो उनकी modesty है, आप इसी बात से पहले ही अंदाज़ा लगा चुके होंगे उन्होंने अपने टीचर को तीस सालों तक अपने सक्सेस के पीक पे पहुँचने के बाद भी वो जो है अपने टीचर को भूले नहीं, जिन्होंने उनकी एक क्रिटिकल मोमेंट पे उनकी हेल्प की थी। और तो आप देखिए दोस्तों, इतने ही ज़्यादा थॉटफुल, इतने ज़्यादा लो प्रोफाइल, इतने ज़्यादा डाउन टू अर्थ होने के कारण वो काफ़ी ज़्यादा philanthropic work करते हैं। तो देखिए capital first bank में, कैपिटल फर्स्ट जो उनकी एनबीएफसी थी, वहाँ पे उनके काफ़ी ज़्यादा शेयर्स थे, तो उन्होंने लगभग फाइव लाख शेयर्स को देखिए दोस्तों डोनेट किया रुक्मणी फाउंडेशन को, जो कि अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स को और अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रंस को जो है हेल्प करती है, जिनकी वर्थ होती है फोर्टी करोड़ रुपीज़। और देखिए साथ ही साथ उनने अपने कलीग्स को, अपने जो है मेड को, ड्राइवर को, जो कि जो भी स्टाफ, जो भी उनको सपोर्टिंग स्टाफ था, उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी, काफ़ी ज़्यादा शेयर्स जो हैं उन्हें गिफ्ट करें। और आप यहाँ पे एक, एक रफ अंदाज़ा मैं आप लोगों को बताता हूँ कि फोर पॉइंट टू नाइन लाख जो है शेयर उनने कैपिटल फर्स्ट के उन अपने जो है ड्राइवर्स, अपने मेड और उन सबको जो है कलीग्स, जो उनके फॉर्मर कलीग्स थे, जो प्रेजेंट कलीग्स थे, जो उनके टीचर्स थे, उनको जो है गिफ्ट करें, जिनकी वर्थ होती है ट्वेंटी करोड़ रुपीज़। तो आप सोच सकते हैं दोस्तों कि आ, किस प्रकार के पर्सन है Mr V.vaidyanathan जी। अपनी एक्सपर्टीज़ पे उनको काफ़ी ज़्यादा बिलीव है और काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन है, बट साइमल्टेनियसली देखिए पैसे के पीछे नहीं भाग रहे हैं दोस्तों। वहाँ पे ये जो जिस चीज़ के पीछे वो जा रहे हैं वो है एक सक्सेस की तरफ, एक एक्सपर्टीज़ की तरफ, एक आ, किसी भी इंस्टीट्यूशन में चेंज लाने की तरफ और कि हर बहुत सारे लोगों की लाइफ को जो है टच करने की तरफ जो है ये पर्सन बढ़ रहा है। तो इस प्रकार के पर्सन की कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों, हम हमारे पास हमने IDFC FIRST BANK का जो है रिव्यू किया है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, तो प्लीज़ आप वहाँ जाके देख सकते हैं। आईडीएफसी बैंक के पूरे फंडामेंटल्स को हमने डिस्कस किए हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. Please channel को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। जय हिंद।